How to set password any software. अगर आप किसी भी software के अंदर password लगाना चाहते हैं तो मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह किसी भी software के अंदर बहुत ही आराम से password लगा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। आप में से बहुत से लोग डेस्कटॉप या लैपटॉप का यूज करते होंगे और काफ़ी सारे ऐसे software हैं जिनका यूज हम डेली करते हैं और हम चाहते हैं कि हमारे software को कोई भी हमारी परमिशन के बिना ओपन ना करे। तो आप ऐसा बिल्कुल कर सकते हैं। आप बहुत ही आराम से अपने किसी भी software में lock लगा सकते हैं, वो भी password वाला lock. बिना password के आपका software कोई भी बंदा नहीं खोल सकता। तो चलिए हम देख लेते हैं कि आखिर हम किस तरह किसी भी software के अंदर ये lock लगाएंगे। तो software के अंदर lock लगाने के लिए हम यहाँ एक software का यूज करने वाले हैं। उस software का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और उस software के अंदर आपको काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जिसका इस्तेमाल आप जरूर करेंगे। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आपका एक सेटअप डाउनलोड होगा। तो यहाँ देखिए मैंने सेटअप पहले से ही डाउनलोड कर रखा है। अब मैं इस पर जस्ट डबल क्लिक कर रहा हूँ। डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने यस का मैसेज आएगा, आप उसे यस पे क्लिक करिए और देन नेक्स्ट पे क्लिक करिए और फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपका ये software देखिए इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। अब आपके सामने जो मैसेज आए उसे आप ओके पे क्लिक कर लीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ फिनिश का मैसेज आता है। अब आप यहाँ फिनिश कर लीजिए। इसको मैंने यहाँ से फिनिश कर लिया है। अब यहाँ देखिए डेस्कटॉप पे इसका एक आइकन बन चुका है। तो जब आप फर्स्ट टाइम इस आइकन को ओपन करेंगे तो आपको इसका पूरा सेटअप करना होगा। तो वही सेटअप मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो मैं यहाँ जस्ट डबल क्लिक कर रहा हूँ। डबल क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ अपना एक मास्टर password डालना होगा और यहाँ कंफर्म password और यहाँ आप ईमेल आईडी डाल सकते हैं। सपोज करिए आप कभी अपना password भूल गए तो आप ईमेल आईडी के माध्यम से अपना password को फॉरगेट कर सकते हैं। तो, तो यहाँ मैं एक password डाल देता हूँ और देन ईमेल आईडी डाल के ओके पे क्लिक करता हूँ। यहाँ मैंने password डाल दिया है, उसे कंफर्म कर दिया और देन यहाँ मैंने अपनी ईमेल आईडी डाल दी। अब मैं सीधा ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करते देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। इस software की सबसे बढ़िया बात है, इसमें आप फोल्डर भी lock कर सकते हैं, फाइल भी lock कर सकते हैं और किसी software को भी lock कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको software lock करने के दो तरीके बताने वाला हूँ। यहाँ देखिए आपके सामने ऐड का बटन है। जब आप यहाँ ऐड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो ओपन हो जाती है। अभी यहाँ देखिए डेस्कटॉप मेरा ऑलरेडी ओपन हो रखा है और डेस्कटॉप पे फिलहाल मुझे एक ये जो मेरा एक आइकन है वो शो कर रहा है, तो उसको यहाँ से मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद देखिए मेरे सामने ये आ चुका है और यहाँ से ये हाइड हो चुका है, लेकिन हमें इसको हाइड नहीं करना है, हम चाहते हैं ये शो करें। तो उसके लिए आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको केवल यहाँ password वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ password वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो खुलेगी। ये कह रहा है कि आप डिफ़ॉल्ट password रखना चाहते हैं, जो आपने एक मास्टर password बनाया था वो रखना चाहते हैं, या, या आप एक नया password क्रिएट करना चाहते हैं। आप चाहें तो हर एक software आइकन के लिए एक अलग अलग password क्रिएट कर सकते हैं। यानी जो भी आप इसके माध्यम से फोल्डर lock करेंगे, फाइल lock करेंगे, उसमें आप एक अलग अलग password रख सकते हैं। लेकिन यहाँ मैं जो मेरा डिफ़ॉल्ट password है मैं उसी को सिलेक्ट करूँगा और देन ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही देखिए ये आइकन आ चुका है, लेकिन जो इसका आइकन है वो यहाँ चेंज हो चुका है, यानी जो मेन आइकन है वो नहीं आ रहा है। तो फिलहाल इसको देखिए यहाँ से मैं डबल क्लिक करके ओपन करूँगा। तो फिलहाल पहले मैं इसको क्लोज करता हूँ यहाँ से। अब मैं इसको डबल क्लिक करके ओपन करूँगा और देखिए ये ओपन नहीं होगा, यहाँ से कुछ भी ओपन नहीं होगा। अब मैं इस software को दोबारा यहाँ से ओपन करता हूँ और देन software ओपन करने के बाद मैं अपना वही password यहाँ डालता हूँ जो मैंने अपना password यहाँ क्रिएट किया था और देन ओके पे क्लिक करता हूँ। ओके पे क्लिक करके देखिए मेरे सामने ये वाला ऑप्शन है, इसको यहाँ से फिलहाल मैं सबसे पहले वाला ऑप्शन यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते देखिए मेरा ये आइकन यहाँ आ चुका है। तो फिलहाल मैंने आपको इस software के माध्यम से तरीका बताया, लेकिन अगर आप इस software को नहीं खोलना चाहते, आप नॉर्मली किसी भी software पर lock लगाना चाहते हैं तो आप उस software पे आइए। सपोज करिए यहाँ से मैं अपना फ़ोटोशॉप को ही lock करना चाहता हूँ, तो यहाँ मैं फ़ोटोशॉप सर्च कर लेता हूँ। फ़ोटोशॉप देखिए यहाँ मैंने सर्च किया है और देन मैं इस software के आइकन के ऊपर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ मेरी विंडो 11 तो मुझे ये सारे ऑप्शन नहीं दिखाया, तो यहाँ से मैं ओपन फाइल लोकेशन भी जाता हूँ और ये मेरा आइकन है। आपके इसमें भी कुछ इसी तरह का आइकन आता है, वो आइकन आपके डेस्कटॉप पे भी हो सकता है और आपके स्टार्ट मेन्यू पे भी हो सकता है। तो जब आप इस आइकन पे राइट क्लिक करेंगे और देन शो मोर वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा lock विद जो आपका software का नेम है वो। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करते ही देखिए आपके सामने password का ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ फिर से password डालिए और इस software को ओपन करिए। इसको यहाँ से मैं ओके कर रहा हूँ। ओके पे क्लिक करने के बाद देखिए हमारे सामने हाइड एंड lock का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ आपको और भी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। आप केवल हाइड करना चाहते हैं हाइड भी कर सकते हैं। lock का भी ऑप्शन है, रीड ओनली का भी ऑप्शन है और password लगाने का भी ऑप्शन है। तो आप अपने अनुसार किसी भी ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको इन दोनों को हटाना है तो नॉर्मल आप क्लिक करिए और जो आपको नीचे रिमूव का बटन दिखाई देता है यहाँ से इसको रिमूव कर लीजिए। ये देखिए इसको मैंने रिमूव कर दिया है। ये तो था कि software को lock करना। अगर आप किसी फोल्डर को भी lock करना चाहते हैं तो नॉर्मल यहाँ ऐड वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप किसी भी फोल्डर को सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी भी फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो एक बेहतरीन software है जो आपके फोल्डर lock के साथ साथ फाइल lock के साथ साथ आपके software पे भी lock लगा सकता है। तो मुझे उम्मीद है मेरे आज के software के माध्यम से आप सभी लोग अपने किसी भी software में lock लगा पाएंगे। अगर आपको software को इंस्टॉलेशन करने में, सेटअप करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी आए तो आप स्क्रीन पे देखकर मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा इस software को इंस्टॉलेशन करने में और इसका पूरा सेटअप करने में।